कॉरोना वाइरस से तरस्त पूरी दुनिया को हो सकता है कि सितंबर में इस वाइरस से मुक्ती मिल जाए। वैज्ञानिक ऐसी उम्मीद जता रहे हैं। दरसल दुनिया के देश वैक्सीन बनाने का दावा कर रहे हैं। इसराइल, इटली के अलावा और भी देश हैं जो वैक्सीन बनाने की रेस में सामिल हैं। और लगातार प्रयास कर रहे हैं कि वैक्सीन तयार हो जाए। अब एक और वैक्सीन का मनिश्यों पर परिक्षन शुरू हो गया है। अधिक असरदार और वाइरस को कमजोर करने में सक्षम इस वैक्सीन को बताया जा रहा है। वैक्यानिकों का दावा है कि ये वैक्सीन पुरी दुनिया के वैक्सीन से बिलकुल अलग है। शरीर में ज़्यादा ताकतवर एंटीबोडी बना कर उसकी प्रतिरोधक शमता बढ़ाने में ये कारगर है। जैनेटिक मटीरियल से तैयार ये वैक्सीन दूसरी वैक्सीन से पुरी तरह अलग है। वैज्यानिकों का कहना है कि ये कोशिकाओं को वाइरस से लड़ने वाले प्रोटीन बनाने का संदेश दे कर संक्रमन को मात देने में सक्षम है। अमरीकी कंपनी फाइजर और जर्मनी की बायो एंटेक का दावाए की सफल होने पर सितंबर में आपात इस्तिती के लिए ये वैक्सीन उपलब्द होगी। वैग्यानिकों का दावाए की इंजेक्शन से दी जाने वाली इस वैक्सीन का कोई दुश प्रभाव नहीं है। नियू यूर्क यूनिवस्टी के संक्रमन रोग विशिशच्य डॉक्टर मार्क का कहना है कि स्वस्त लोगों पर वैक्सीन का परिक्शन होगा क्योंकि वो ट्राइल के दोरान सबसे सुरक्षित रह सकते हैं। वैग्यानिकों ने ये भी कहा कि वायरस स्वांस नलिका से फेवरों तक पहुँचकर सभी अंगों को संक्रमित कर रहा है। ये वैक्सीन शरीर की स्वस्त रोग प्रतिरोधक शमता को प्रिशिक्षित करने का काम करेगी जिसके जरिये अधिक से अधिक शक्तिशाली एंटीबोडीज बनेगी और वो शरीर में संक्रमन को खत्म कर देंगी। वेग्यानिकों का दावाई कि ये वैक्सीन दूसरी वैक्सीन की तुल्ला में अधिक असरदार और कारगर है और वाइरस को कमजोर करने में पूरी तरीके से सक्षम है। 36 लोगों पर ट्राइल होगा, दूसरे चरण में करीब 8000 लोगों को शामिल किया जाएगा। दंबीर मरीजों पर इसका प्रयोग शुरू किया गया है। झाल प्रयोगों प्रयोगों को श्युरू किया जो श्युक्तों में अन्युक्ति लोगों किया सक्षम है।